नमस्कार बच्चों, आज हम पांचवी कक्षा के दूसरे पाठ की ओर बढ़ेंगे। पाठ का नाम है फसलों के त्यौहार, यानी कि फसल से जुड़े हुए त्यौहार भारत में कौन कौन से जगह पे किस तरह के रूप से मनाया जाता है। तो पाठ की शुरुआत होती है बिहार से, जहाँ पे फसलों का त्यौहार मकर संक्रांति के रूप में मनाया जाता है। तो पाठ की शुरुआत करते हैं, हम धीरे धीरे पढ़ेंगे और हर शब्दों का अर्थ समझते हुए आगे बढ़ेंगे।
नमस्कार बच्चों, आज हम पांचवी कक्षा के दूसरे पाठ फसलों के त्यौहार के बारे में पढ़ेंगे। फसलों के त्यौहार यानी फसल से जुड़े हुए ऐसे त्यौहार जो भारत के अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरीके से मनाया जाता है। तो हम पाठ को शुरू करते हैं, आप बच्चे लोग सब ध्यान से सुनिएगा। सारा दिन बोरसी के आगे बैठकर हाथ तापते हुए गुजर रहा था। कहाँ तो खिचड़ी के समय धूप में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए और यहाँ हम सूरज के इंतज़ार के आस लगाए बैठे हुए हैं। पूरे दस दिन हो गए सूरज लापता है। आज सुबह तो गर रजाई से निकलने की हिम्मत नहीं हो रही थी। तो इसमें ये कहा गया है कि सारा दिन बोरसी के आगे बैठ के हाथ तापते हुए गुजर रहा था। बोरसी यहाँ पे इसका मतलब है कि एक मिट्टी का बना हुआ स्टोव जहाँ पे आग जलाया जाता है और लोग उसमें हाथ तापते रहते कि कहाँ तो खिचड़ी के समय धूप में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए। यहाँ पे खिचड़ी का मतलब मकर संक्रांति से है। मकर संक्रांति के समय में ज़्यादा समय जो है मौसम बदल जाता है और मौसम में गर्माहट शुरू हो हो जानी चाहिए, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि इस बार के मकर संक्रांति में दस दिन से सूरज दिखाई नहीं दिया, यानी कि सूरज लापता है, जिसके वजह से सब लोग जो है रज़ाई से निकलना ही नहीं चाहते क्योंकि बाहर इतनी ठंडी पड़ी हुई है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। बाहर देखने से तो समय का अंदाज़ा बिल्कुल नहीं हो रहा, लेकिन घर में हो रही चहल पहल अब पता चल रही है। रह रह कर कानों में कभी चापाकल के चलने और पानी से गिरने की आवाज़ तो कभी किसी के हाँक लगाने की आवाज़ आ रही है। जा भाग के देख केरा के पत्ता आयल कि ना, आज ई लोग के उठे कि नइखे का, बोल जल्दी तैयार होखस, अब तो उठने में ही भलाई है। यहाँ पे अंदाज़ा मतलब अनुमान लगाना कि बाहर देखने से तो समय का अंदाज़ा मतलब कि बाहर देखते समय आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि आखिर समय कितना बीत गया है, लेकिन घर के अंदर में हो रही चहल पहल, चहल पहल मतलब कि घर में जो हो रहे हरकतें जो है, आवाज़ें जो है, इससे पता चल रहा है कि सुबह हो गई है, हमें उठने का समय हो गया है। रह के कानों में चप्पल की आवाज़, पानी के गिरने की आवाज़, तो कभी हाँक लगाने की आवाज़। हाँक लगाना यानी जानवरों को जो पुकारते हैं, जानवरों को जो बुलाते हैं, उसको कहते हैं हाँक लगाना। तो इन इस तरह के बहुत सारे आवाज़ों से पता चल रहा है कि सुबह हो गई है, हमें उठना है, ठीक है। तो फिर दोबारा नीचे बढ़ते हैं। नहा धोकर हम कभी एक कमरे में इकट्ठा हुए। दादा और दा, चाचा ने क्या सफ़ेद चकाचक मार लग, लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है। खिचड़ी में ऐसन ठाढ़ हमें पहले कबो न देखी देखी ना सारा ढेर कंकना देता, पापा ने कहा। शायद आज धोती में इतनी ठंड कुछ ज़्यादा ही लग रही थी। खिचड़ी में ऐसन ठांड हम पहले कबो न देख नी सारा ढेर कनकना दे देता, पापा ने कहा। शायद आज धोती में इतनी ठंड कुछ ज़्यादा लग रही है। यहाँ पे खिचड़ी का मतलब मकर संक्रांति के त्यौहार से है कि इस बार के मकर संक्रांति त्यौहार में कुछ ज़्यादा ही ठंड लग रही है जो उसने, उन्होंने पहले कभी नहीं महसूस किया। और लेखक कहता है कि शायद पापा के धोती की वजह से उसको ज़्यादा ठंड लग रही है। आगे बढ़ते हैं। सामने मचिया पर खादी की सफ़ेद साड़ी पहने हुई दादी बैठी थी। आज दादी ने अपने बाल धोए हैं। झक सफ़ेद सेमल की रुई जैसे हल्के फुल्के बाल। गौर से देखने पर एक काला बाल नज़र नहीं आता। बिल्कुल धुली धुली सी लग रही है दादी।
तो ये रहा बोरसी का चित्र जहाँ पे आग जलाया जाता है और दूसरा चित्र है काला तिल का बना हुआ ये मिठाई जिसे मकर संक्रांति में बिहार में बनाया जाता है।
उनके सामने केले के कुछ पत्ते कतार में रखे हैं। कतार यानी एक लाइन पे रखा हुआ, जिस पर तिल, मीठा, गुड़, चावल और आदि के छोटे-छोटे ढेर पड़े हुए हैं। हमें बारी-बारी से उन सभी चीज़ों को छूने और प्रणाम करने के लिए कहा गया। जब सबने ऐसा कर लिया तो उन सभी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा करके दान दिए, दे दिया गया। यहाँ पे जिस पर तिल, तिल, ये तिल शब्द जो है ये एक, वैसे तो सबको पता है ये तिल, पर हमारे यहाँ मतलब कि मणिपुर में तिल को हम लोग इसे थोइदिंग कहते हैं। तो यहाँ के लोग बच्चे को अगर आपको नहीं पता है तिल का मतलब, तिल का मतलब थोइदिंग, मणिपुरी में इसको थोइदिंग कहते हैं। और गुड़ जो मीठा, जो गुड़ को हमारे यहाँ कहते हैं उसको चीनी अंगांगवा।
चावल तो वैसे पता ही है, चावल यानी चेंग, इन सब के छोटे छोटे ढेर, ढेर यानी इकट्ठा किया हुआ सभी चीज़ों को इकट्ठा कर कर के रखा हुआ था। तो सभी लोग को कहा गया कि घर के परिवार के सभी लोगों को कहा गया कि बारी बारी मतलब एक एक करके सब लोग उसको छुएंगे, प्रणाम करेंगे। प्रणाम मतलब नमस्ते करना, प्रणाम मतलब नमस्कार करना, और करके उसे एक साथ सभी चीज़ों को एक जगह पे इकट्ठा करके उसे दान में दिया जाता था। तो इस तरह मकर संक्रांति इन लोग के घर में मनाया जाता है। ये कहाँ मनाया जाता है? ये बिहार के जगहों पे मकर संक्रांति इस तरह मनाया जाता है। तो आगे बढ़ते हैं। आज तो अपनी दीदिया बुरी फंसी, उन्हें ना तो चूड़ा दही ही पसंद है और ना ही खिचड़ी। आज पर आज तो फरमाइश नाश्ता नहीं चलेगा, उन्हें दोनों ही चीज़ें खानी पड़ेगी। आज खिचड़ी जो है, खिचड़ी खाने के बाद सभी ने गया से आए तिल, गया यानी एक जगह का नाम है बिहार में, तो वहाँ से आए तिल, गुड़ और चीनी के तिलकुट के बड़े चाव से खाया। यानी गुड़, चीनी और तिल तीनों को मिला के जो एक मिठाई बनती है उसको सभी ने बड़े चाव से खाया। खाते खाते मैं सोच रही थी कि किसी कितनी अलग है ना यह खिचड़ी जो अभी हम मना रहे हैं। स्कूल में जब हम जो खिचड़ी मनाने मनाते हैं उनका अलग ही मस्ती हुआ करती थी। छुट्टी का दिन नाव में बैठकर गंगा नदी की सैर और फिर टापू पर बालू में दौड़ते हुए पतंग उड़ाना या उड़ाने की कोशिश करना, कितना मज़ा आता था। इधर हम पतंग उड़ाते थे और वहीं थोड़ी दूर पर गुरुजी, विमला दीदी, आनंद जी, झिलमिल भैया सब मिलकर ईंट के बने चूल्हे पर बड़े बड़े कड़ाहों में खिचड़ी बनाते थे। हम भी बीच बीच में अपनी पतंगों को सुस्ताने का मौका देते हुए मटर या प्याज छिलने बैठ जाते। वैसे खिचड़ी फिर दोबारा खाने को नहीं मिलती, वाकई ढंग कैसा भी हो पर यह है खुशियों का त्यौहार। देखो यहाँ पे।
लेखक कहता है कि घर में बना हुआ खिचड़ी जो है उसके खाने का स्वाद और मज़ा कुछ और होता है और जब विद्यालय मतलब कि स्कूल में ये खिचड़ी जब बनाते हैं इन लोग तो उनका मज़ा कुछ और होता है। यहाँ पे छुट्टी के दिन में वो लोग नाव में सवार होके नदी के किनारे की सैर करते हैं। टापू यहाँ यहाँ पे एक टापू कहा गया, टापू का मतलब ऐसी जगह जो चारों तरफ़ से पानी से घिरा हुआ है, जिसे हम दूसरे शब्दों में कहा जाए तो द्वीप भी कहते हैं। और इसी जगह पे वो लोग घूमते रहते हैं और पतंग उड़ाते रहते हैं। तो बीच बीच में उन लोग जब गुरुजी और बड़े जो बड़े भैया लोग जो है वो लोग खिचड़ी बनाते हैं और बड़े ये चूल्हे पे बनाते हैं कड़ाहो। यहाँ पे कड़ाहो का मतलब एक कढ़ाई का बड़ा सा बड़ा सा बर्तन पात्र कहेंगे तो वहाँ पे खिचड़ी बनाते हैं। तो वहाँ पे खाने का और खिचड़ी खाने का स्वाद का मज़ा जो है वो कुछ और ही होता है। और घर में बना हुआ ये मकर संक्रांति में बनाया हुआ खिचड़ी जो है उसका स्वाद कुछ और अलग होता है।
आज के लिए बस इतना ही। बार बार पढ़िए जिससे आपके पढ़ने की कौशलता का विकास होगा। अगली बार हम इसी पाठ के दूसरे भाग के साथ आएँगे और आपके साथ पढ़ेंगे। खुश रहिए।